हेलो गाइज, आज तारीख है उनतीस मार्च। आपका Profitable Trading चैनल में स्वागत है। तो हमारा एक टेलीग्राम चैनल है, उसको भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया है। तो आइए देखते हैं उनतीस मार्च के लिए हम जो है banknifty में किस तरीके से पिवट लाइन और सीपीआर का यूज करके अपना जो है ट्रेड ले सकते थे। आज दिन भर में क्या पैटर्न बना उसके सारी जो है जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, उनतीस मार्च के लिए पहले इंपॉर्टेंट लेवल को मार्क कर लेते हैं। अट्ठाईस तारीख के प्रीवियस डे हाई को मार्क कर लिया, प्रीवियस डे लो को मार्क कर लिया, हमने एक वर्जिन सीपीआर जो थी उसको भी मार्क करके रख लिया। आइए देखते हैं मार्केट किस तरीके से बिहेव किया है आज दिन भर में। तो संडे को भी मैंने एक पैटर्न वीडियो डाला था सीपीआर और पैटर्न पिवट पॉइंट का। तो उस पैटर्न को आज जो है मार्केट ने सीधे शो किया है कि किस तरीके से हम मैंने, जिसमें आप जाके डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप जाके देखिएगा कि किस तरीके से मैंने बता रखा था कि जब भी कोई एक वीडियो गैप अप के, जब भी कोई एक जो है मार्केट गैप अप के साथ ओपन होता है और किसी पिवट लाइन का जो है रेजिस्टेंस फेस करता है, उसके बाद जो है पहली कैंडल के को नेक्स्ट कैंडल ब्रेक कर देती है, तो हम अपना जो स्टॉप लॉस कहाँ रखेंगे, उस कैंडल को ऊपर रखेंगे। हमारा पहला टारगेट क्या होगा, प्रीवियस डे जो हाई होगा हमारा पहला जो टारगेट होगा। लेकिन इसमें जो है गैप अप बहुत छोटा होता है तो प्रीवियस डे हाई तो हमारा तुरंत ही हिट हो जाता है। तो हमारा नेक्स्ट टारगेट होता है मिडिल जो सीपीआर पॉइंट होता है वो हमारा जो है नेक्स्ट टारगेट होता है। तो हमारा जो इसमें जो है इस कैंडल में जो सेकंड कैंडल है जब ब्रेक करती है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे सेल ट्रेड लेते हैं, सेल ट्रेड लेते हैं और जो हमारा जो है इसमें टू are का जो है टारगेट अचीव होता है जब ये कैंडल यहाँ पे जाकर टच करती है। तो टच हमारे जो टारगेट टच करते ही मार्केट जो है वापस से रिवर्स हो जाती है। तो banknifty में हमारा एकमात्र ट्रेड बनता है जिसमें हमारा जो है टारगेट अचीव होता है। आइए देखते हैं उसके बाद banknifty में कोई और कोई सेटअप नहीं बनता है, हमारा कोई और भी पैटर्न नहीं बनता है जिस पर हम ट्रेड ले सकते थे। आइए देखते हैं nifty में आप किस तरीके से ट्रेड ले सकते थे। तो उनतीस मार्च के लिए nifty के लिए जो है पहले हम क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट लेवल को मार्क कर लेते हैं। हमने जो है प्रीवियस डे हाई को मार्क कर लिया है, प्रीवियस डे लो को मार्क कर लिया है। तो अब देखते हैं उनतीस मार्च को किस तरीके से मार्केट बिहेव किया है। तो उनतीस मार्च को भी मार्केट जो है मैंने पैटर्न बता रखा था ओपन ड्राइव रिजेक्शन। उसमें क्या होता है, जो पहली कैंडल अगर बनती है उस किसी पिवट लाइन के ऊपर जो है रेजिस्टेंस फेस करती है, लेकिन क्या होता है नेक्स्ट कैंडल जो है उसके हाई को ब्रेक कर देती है। तो ये पैटर्न जो है अब अप्लाई नहीं होता है क्योंकि उसकी जो हाई को है नेक्स्ट कैंडल नहीं ब्रेक कर दिया। इसमें क्या होता है, जब तक उसके हाई को कोई दूसरी कैंडल ना ब्रेक करे और क्या करे उसके लो को कोई कैंडल ब्रेक करे तब जाके हमारा ये पैटर्न बनता है। लेकिन इसमें क्या होता है दूसरी कैंडल जो है इसकी हाई को ब्रेक कर देती है। तो ये आज के दिन दोनों आपको केस जो है समझने को मिल गया कि किस तरीके से कौन सी कैंडल जो है अच्छी होती है, मतलब किस कैंडल पे हमको क्या ट्रेड लेना है। मतलब आपको ये समझ में आ गया कि ये ओपन ड्राइव रिजेक्शन पैटर्न होता किस तरीके से, काम कैसे करता है। आपको हो सकता था अभी कंफ्यूजन रहा होगा कि नहीं ऊपर से अगर ब्रेक करेगा तब क्या आपको बाई ट्रेड लेना है, नहीं, ऊपर से अगर ब्रेक करता है तो हमको कोई ट्रेड नहीं लेना है, नीचे से अगर ब्रेक करता है तब हमको ट्रेड लेना था। लेकिन अगर उससे पहले अगर ऊपर ब्रेक कर चुका है तो वो पैटर्न खत्म हो चुका है वहीं पे, अब कोई पैटर्न उस पर नहीं रहा। तो banknifty में हमारा जो फर्स्ट कैंडल पे कोई पैटर्न नहीं था। उसके बाद मार्केट क्या होता है, दिन भर जो है साइडवेज रहती है और दिन भर हमारा जो है मार्केट कोई भी जो है दूसरा कोई पैटर्न नहीं बनाता जिस पे हम जो है ट्रेड ले सकते थे। आज के लिए बस nifty, banknifty में हमारा केवल एकमात्र ट्रेड बना जिसमें हमारा जो है टू are का टारगेट अचीव हुआ है। nifty में हमारा कोई भी आज ट्रेड नहीं बना। तो आज के लिए बस इतना ही था दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you guys.